Hello students, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं जो मेन डिफरेंस है sexual और asexual reproduction के बारे में वो। सो, जो आज की वीडियो है ये टेंथ क्लास से लेके हायर क्लास तक के लिए इंपॉर्टेंस रखती है, क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स के थ्रू उनके बीच में जो है डिफरेंस बताया है ताकि आप लोग जो है पेपर में अच्छा स्कोर कर सकें। सो हम कंपैरिजन इनका करेंगे दोनों का। सो सबसे पहले हम इनको कंपेयर करते हैं मीनिंग के बेस पे। देखिए स्टूडेंट, जो sexual reproduction एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर इन्वॉल्वमेंट होता है टू गैमेट्स का, मेल एंड फीमेल गैमेट का, जो फ्यूज होते हैं सो उससे क्या बनता है, एक नया ऑफस्प्रिंग की जो है फॉर्मेशन हो जाता है। सो देखिए बच्चों, जो sexual reproduction है इसका मीनिंग हुआ ये। दूसरा asexual reproduction क्या होता है? asexual reproduction ऐसा रिप्रोडक्शन होता है जिसमें एक सिंगल ऑर्गेनिज्म जो है रिप्रोड्यूस कर देता है अपने जैसा एक नया ऑर्गेनिज्म, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व। सो जो sexual reproduction की प्रोसेस होती है उसमें टू पेरेंट रिक्वायर्ड होते हैं, और वो टू पेरेंट कौन कौन से होते हैं, मेल एंड फीमेल पेरेंट, जो बेबी को फॉर्मेशन करते हैं। और जो asexual reproduction होता है उसमें सिर्फ एक सिंगल पेरेंट की रिक्वायरमेंट होती है जो नई ऑफस्प्रिंग की प्रोसेस, सो जो सिंगल पेरेंट होता है वही क्या करता है, नई इंडिविजुअल की फॉर्मेशन कर देता है। थर्ड देखिए स्टूडेंट, गैमेट्स। तो sexual reproduction में गैमेट की फॉर्मेशन होती है और asexual reproduction में कोई भी गैमेट की प्रोसेस जो है नहीं होती। सेक्स ऑर्गन जो है sexual reproduction में सेक्स ऑर्गन्स are formed, और जो asexual reproduction होता है इनमें कोई सेक्स ऑर्गन नहीं बनता, ठीक है। पढ़ते हैं स्टूडेंट हम जाइगोट। सो देखिए, जब sexual reproduction के अंदर क्या होता है, जब मेल और फीमेल गैमेट जब मिलते हैं, जब उनका फ्यूजन होता है तो जाइगोट की फॉर्मेशन होती है, और asexual reproduction में जाइगोट नहीं बनता, ठीक है। यही इनके अंदर मेजर डिफरेंसेस है। जो sexual reproduction किन के अंदर पाया जाता है, so higher invertebrates and all vertebrates के अंदर ही मिलता है, एंड जो asexual reproduction है वो लोअर ऑर्गेनिजम्स के अंदर पाया जाता है। टाइम पीरियड, सो जो sexual reproduction की जो टाइम पीरियड होता है, जब उसमें जब जाइगोट बन जाता है एंड वो जब वो ऑफस्प्रिंग की जब प्रोडक्शन होती है तो उसमें टाइम जो है मंथ लग जाते हैं। जैसे कि ह्यूमन बींग्स के अंदर नाइन मंथ का पीरियड होता है जब बेबी डिलीवर आउट होता है, ठीक है। और उसी तरीके से जो ऑर्गेनि-, ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर। लेकिन asexual reproduction जो ऑर्गेनिज्म परफॉर्म करते हैं उनकी जो प्रोसेस होती है वो शॉर्ट पीरियड के लिए होती है। So short period of time में ही वो अपने ऑफस्प्रिंग को जन्म दे देते हैं, ठीक है। फर्टिलाइजेशन, सो फर्टिलाइजेशन जो होती है वो sexual reproduction के अंदर होती है और asexual के अंदर नहीं होती। इनहेरिटेंस का मतलब क्या है कि the offspring inherits characteristics of both parents. तो देखिए स्टूडेंट, sexual reproduction में क्या हुआ है, मेल पेरेंट और फीमेल पेरेंट जब फ्यूज हुए थे तो उससे क्या बना था, एक जाइगोट बना था। अब जो जाइगोट बना है, जो न्यू ऑफस्प्रिंग बना है, उसमें अपने मम्मी के भी गुण आएँगे और अपने पापा के भी गुण आते हैं, ठीक है? उन्हीं को बोलते हैं इनहेरिटेंस प्रॉपर्टीज। सो जो ऑफरिंग्स होते हैं sexual reproduction वाले, the offsprings inherit characteristic of both male and female parents, okay. And asexual में क्या होता है, offspring inherit characteristics of one parent. So asexual में क्या होता है, सिर्फ हमने यानी जैसे आप लोगों को बताया सिंगल पेरेंट रिक्वायर्ड होता है, सिर्फ उसमें उसी के कैरेक्टर आएँगे, दूसरे पेरेंट के कैरेक्टर जो है नहीं आएँगे। सो ये थे कुछ डिफरेंसेस, आगे मैं आप लोगों को और बताती हूँ। पढ़ते हैं स्टूडेंट्स कि देखिए सेल्स, जो sexual reproduction होता है उसमें किस टाइप की सेल्स इन्वॉल्व होती हैं, तो involvement of germ cells of parents. So parents की जो जर्म सेल्स होती है वो इन्वॉल्व होती हैं, और asexual जो होते हैं उनमें इन्वॉल्वमेंट होती है सोमेटिक सेल्स ऑफ पेरेंट्स, ठीक है। सेल डिवीजन, इसमें meiosis and mitosis type of cell division होता है। I hope आप लोगों को ये छोटे छोटे टर्म्स जो हैं क्लियर है, सो मुझे यहाँ पे बताने की नीड नहीं है। अगर आप लोग चाहेंगे कि मैं इनको फिर से एक्सप्लेन करूँ तो आप मुझे कमेंट करके बताना। सो सेल डिवीजन जो है sexual reproduction में वो मियोसिस और माइटोसिस टाइप का होता है, और asexual में जो है माइटोसिस टाइप का ही होता है, सिर्फ उसमें मियोसिस नहीं होती, ओके। ऑफस्प्रिंग जो है यहाँ पे वन और मोर ऑफस्प्रिंग बनेंगे, और asexual में क्या बनेंगे, दो से ज्यादा जो ऑफस्प्रिंग की प्रोडक्शन होगी, ठीक है। Progeny, progenies will be genetically differentiate parents, ठीक है। इसमें देखिए स्टूडेंट sexual reproduction में क्या होता है, जब मेल, मान लीजिए हम ह्यूमन बींग्स का एग्जांपल लेते हैं, सो जब मेल और फीमेल गैमेट की जब फ्यूजन हुई तो क्या बना, उनका जायगोट बना, और जायगोट जब फुली डेवलप होता है तो क्या बन जाता है, बेबी बन जाता है, है ना। सो ऐसा नहीं है ना कि बेबी पूरी तरीके से अपने पापा जैसा दिखता हो या पूरी तरीके से अपने मम्मी जैसा दिखता हो, सो उसमें कुछ जेनेटिक डिफरेंस आते हैं, ठीक है। लेकिन asexual में ऐसा नहीं है। Asexual में जो प्रोजेनी होती है, जो उनके बच्चे होते हैं, जो उनकी जनरेशन होती है, वो सिमिलर होती है अपने पेरेंट्स से, ओके। एग्जाम्पल में अगर मैं लूँ, सिंगैमी होती है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है एंड कॉन्जुगेशन होता है। और ये जो asexual reproduction, इसमें बैक्टीरियल फिजन, फ्रेगमेंटेशन, जो मैं आप लोगों को सब चीज़ें ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। सो स्टूडेंट ये था छोटी सी वीडियो के थ्रू जो मेजर डिफरेंसेस होते हैं sexual और asexual reproduction के, वो कैसे होते हैं और क्या होते हैं मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। अगर आप लोगों को इस चैप्टर की डिटेल जानना है तो आप लोग मेरे चैनल पर विजिट कीजिएगा, वहाँ पर मैंने sexual और asexual reproduction को बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में पढ़ाया है। सो स्टूडेंट अगर आप लोगों को मेरी ये वाली वीडियो भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियोज़ को लगातार लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना।